नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज की इस नई वीडियो में हम जानेंगे यूनिवर्सिटी और कॉलेज छात्रों के लिए जो ज़रूरी अपडेट है, जो ज़रूरी सूचना है उसके बारे में। तो क्या अपडेट है, क्या सूचना है, इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, जिससे आप लोगों को पूरी और सटीक जानकारी मिल सके। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस चैनल के माध्यम से बहुत सारे यूनिवर्सिटी के बहुत सारे छात्र जुड़े हुए हैं, तो आप सभी के लिए हम ज़रूरी अपडेट आप तक टाइम टू टाइम प्रोवाइड करते हैं, इसलिए आप चैनल से जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करिए, ठीक है। चलिए बिना देरी के जो अपडेट आए उसके बारे में हम जानेंगे। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखा करिए, आप चाहे जिस भी छात्र के यूनिवर्सिटी, किस भी, किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्रों, क्योंकि वीडियो के लास्ट में भारत के सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए ज़रूरी सूचना जरूर देता हूँ। तो पहले ये अपडेट देख लेते हैं, उसके बाद हम और भी जानकारी आप लोग को बताएंगे। तो इसके लिए मैंने कल वीडियो बनाई थी जो ये अपडेट आई इसके लिए, जो कि अनाउंसमेंट हुआ था एमपी यूनिवर्सिटी की ओर से, उसमें बताया गया था कि आप सभी की परीक्षा जो मई जून में कंडक्ट कराई जाएंगी, किस डेट से, किस बेस पे और किस तरह कराई जाएंगी, उसके लिए सारी जानकारी दी है। तो ये अब मैं उसमें कुछ जो छात्र थे वो कमेंट कर रहे थे कि सर ये रियल न्यूज़ है या फिर फेक है, तो मैं उनको फिर से बताना चाहूँगा वो पूरी तरह से रियल न्यूज़ है, वो कंफर्म हुआ है। मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री ने अनाउंसमेंट किया है कि जो परीक्षाएँ हैं वो इसी बेस पे और इस मंथ में कंडक्ट कराई जाएंगी, ठीक है। तो पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद और भी जानकारी हम आपको बताते हैं। लिखा है कि एमपी कॉलेज एग्जाम 2021 मई जून में होंगी कॉलेज की परीक्षाएँ, ऑफलाइन देना होगा पेपर। इसके लिए मैंने कल वीडियो बना दी है, मैं पहले बता दे रहा हूँ, आप लोग टेंशन मत लीजिए, क्योंकि कुछ और अपडेट हैं जो कि मुझे लगा वो भी आपको तक बताना जरूरी, इसलिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ फिर से, ठीक है। चलिए देख लेते हैं और क्या अपडेट है। लिखा है कि मध्य प्रदेश में कोरोना के बढ़ते प्रभाव के चलते मध्य प्रदेश एमपी के उच्च शिक्षा विभाग हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने कॉलेज छात्रों को लेकर बड़ा फैसला लिया है। अप्रैल में आयोजित होने वाली सभी प्रकार की परीक्षाएं एग्जाम 2021 सब, सॉरी एग्जाम 2021 अब मई में प्रारंभ होंगी। इसके साथ ही गृह विभाग, होम डिपार्टमेंट, स्वास्थ्य विभाग, मध्य प्रदेश शासन द्वारा कोविड नाइन्टीन के संबंध में जारी निर्देशों का पालन करते हुए सभी महाविद्यालयों, कॉलेज को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। यानी कि जो मध्य प्रदेश में जो परीक्षाएं अप्रैल में होनी थी वो आने वाले दिनों यानी कि मई और जून में पोस्टपोन्ड कर दी गई हैं। तो अन्य भी राज्य जो हैं, साथ साथ में मैं लेकर चल रहा हूँ अन्य राज्य के यूनिवर्सिटी के छात्रों को भी, जो अन्य राज्य भी हैं, जो अन्य यूनिवर्सिटी हैं इस स्टेट के अलावा, वो भी इसी तरह का जो रूल्स है, इसी तरह के जो नियम कानून है वो अपना सकते हैं, क्योंकि कोविड के बढ़ते क्रम की वजह से आप सभी के एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो सकते हैं। ये मैं अभी से आप लोगों को एडवाइस दे रहा हूँ, लेकिन अभी इसके लिए अन्य यूनिवर्सिटी की ओर से यानी अन्य राज्य के यूनिवर्सिटी की ओर से ऐसी अभी न्यूज़ नहीं आई, लेकिन मैं आप लोग को ये एडवाइस दे रहा हूँ, तो आप लोग उसी के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करते रहिएगा, ठीक है। और इसमें तो आप लोगों ने पढ़ लिया, अब दूसरी हम और इसमें जो अपडेट है वो देख लेते हैं। लिखा है कि उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बताया कि विद्यार्थी के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए यह निर्णय लिया गया कि स्नातक अंतिम वर्ष एवं स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षाएं परीक्षार्थियों की भौतिक रूप से परीक्षा केंद्रों में उपस्थित ऑफलाइन एग्ज़ाम के साथ मई 2021 में संचालित की जाएगी। तो यहाँ आप सब भी देखिए, स्नातक अंतिम वर्ष यानी जो फाइनल ईयर के छात्र हैं उनकी जो परीक्षाएँ हैं वो ऑफलाइन बेस पे कराई जाएँगी, वो भी मई में संचालित कराई जाएँगी। तो बहुत सारे छात्र कंफ्यूज हैं कि कोरोना है फिर भी यूनिवर्सिटी और राज्य जो हैं वो ऑफलाइन पेपर करा रहे हैं, यानी कि कॉलेज या यूनिवर्सिटी में जाके वहाँ पर आप सभी को एग्ज़ाम देना होगा। तो इस पर बहुत सारे स्टूडेंट भड़के हुए हैं, वो कह रहे हैं कि ऑनलाइन एग्ज़ाम कराइए, इससे कोविड का खतरा हो सकता है। लेकिन जो यूनिवर्सिटी हैं वो ऑफलाइन एग्ज़ाम अपना रही हैं, वो कह रहे हैं कि हम पूरी तरह से इस संक्रमण का ध्यान में रखते हुए एग्ज़ाम कराएँगे, ठीक है। लेकिन दोनों में छात्र कर रहे हैं, छात्र कह रहे हैं ऑनलाइन परीक्षाएँ और कॉलेज यूनिवर्सिटी कह रही हैं ऑफलाइन, ठीक है। और लिखा है कि उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव ने बताया कि स्नातक प्रथम एवं द्वितीय वर्ष तथा स्नातकोत्तर द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा ओपन बुक पद्धति से जून 2021 में आयोजित की जाएँगी, जिसमें परीक्षार्थी अपने निवास में ही रहकर परीक्षा ऑनलाइन एग्जाम 2021 देंगे तथा निकट के निर्धारित संग्रहण केंद्र में उत्तर पुस्तिका जमा करेंगे। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, लिखा है कि उच्च शिक्षा मंत्री मोहन ने बताया है कि स्नातक प्रथम एवं द्वितीय वर्ष तथा स्नातकोत्तर द्वितीय के जो सेमेस्टर के जो छात्र हैं उनकी जो परीक्षा ओपन बुक पद्धति के आधार पे होंगी, ठीक है। ओपन बुक का मतलब आप सब समझ रहे होंगे, यानी कि आप सभी के पास जो बुक होगी उसको साथ में आप लोग उसको लेकर उसमें क्वेश्चन आप लोग ढूंढ के उसको उसका आंसर लिखना होगा उत्तर पुस्तिका में, ठीक है। यानी कि आप लोगों को किताब भी ले जाना होगा, किताब मिलेगी या फिर ले जाना होगा, ये आप लोग समझिए, ठीक है। तो ले जाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, यानी कि किताब के रखकर उत्तर पुस्तिका में आप लोगों को लिखना होगा, वही है ओपन बुक परीक्षा, ठीक है। और जो उत्तर पुस्तिका जो होगी उसे आप लोगों को निकट के जो कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर आप लोगों को जमा करना होगा, ठीक है। और लिखा उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि कोरोना के इस कठिन काल में मध्य प्रदेश पहला राज्य हो, होगा जिसने परीक्षाओं का यह कार्यक्रम घोषित किया है। उन्होंने कहा कि स्नातक एवं स्नातकोत्तर के लगभग 18 लाख विद्यार्थी इन परीक्षाओं में सम्मिलित सम्मिलित होंगे। ऑफलाइन परीक्षाएं कोरोना गाइडलाइन को ध्यान में रखते हुए संपन्न कराई जाएंगी। जो ऑफलाइन जो परीक्षाएं हैं वो बताया जा रहा है कि जो कोरोना की गाइडलाइन है उन्हीं के नियम कानून यानी कि उनको ध्यान में रखते हुए ही कराई जाएंगी, यानी डिस्टेंसिंग और काफ़ी जो चीज़ें हैं वो मेंटेन करते हुए परीक्षा कंडक्ट कराई जाएंगी। लगभग 18 लाख विद्यार्थी इस बार परीक्षा देंगे 2021 में स्नातक परास्नातक यानी B A B S C B com की, तो उन सभी का ध्यान रखना होगा। तो मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा, और इसमें ये भी बताया जा रहा है कि ये मध्य प्रदेश पहला राज्य है, तो अन्य राज्य भी इसी तरह के रूल्स कानून अपनाए जाने चाहिए, वो भी इसी तरह की गाइडलाइन और इस तरह की न्यूज़ प्रोवाइड करें और स्टूडेंट तक वो पहुँचेगी। तो स्टूडेंट को अगर वो राइट बेस लगेगा एग्ज़ाम कराने का तो वो ज़रूर सजेस्ट करेंगे कि हाँ इसी बेस पे एग्ज़ाम कराइए। अगर उन्हें रॉन्ग लगेगा तो उसका रिप्लाई करके उस चीज़ का वो आ, उस चीज़ का वो लोग विरोध करेंगे। तो विरोध करने के बाद जो भी निर्णय होगा कि परीक्षाएँ किस बेस पे कराई जाएंगी, जो स्टूडेंट चाह रहे हैं उस बेस पे, या फिर जो कॉलेज या यूनिवर्सिटी करा रही उस बेस पे। तो दोनों में जब मेल खाएगा तभी परीक्षाएँ होंगी, ठीक है। तो उसके लिए अन्य राज्य भी इसी तरह की गाइडलाइन और इसी तरह की परीक्षा डेट के अनाउंसमेंट पहले करें, उसके बाद निर्धारित होगा कि परीक्षाएँ किस बेस पे और कैसे कराई जाएंगी, ठीक है। तो ये मैं अन्य राज्य की यूनिवर्सिटी से रिक्वेस्ट करूँगा। अब देख लेते हैं अगली जो अपडेट है, लिखा है कि बता दें कि स्नातक अंतिम वर्ष के 4.30 लाख एवं स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर के 1.72 लाख परीक्षार्थी प्रदेश के आठ विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित परीक्षाओं में शामिल होंगे। स्नातक प्रथम वर्ष में 5.33 लाख एवं स्नातक द्वितीय वर्ष में 5.25 लाख स्नातकोत्तर द्वितीय सेमेस्टर के 1.35 लाख परीक्षार्थी प्रदेश के आठ विद्यालयों के द्वारा आयोजित परीक्षाओं में शामिल होंगे। तो आप लोग समझ सकते हैं कितने स्टूडेंट इस बार परीक्षा दो हज़ार इक्कीस में भाग लेने वाले हैं। तो ये रही जो कि डिटेल में मुझे लगा आप तक ये जानकारी देना चाहिए। कल की वीडियो में बहुत सारी चीज़ें छूट गई थी, ठीक है, तो वो मैंने इस वीडियो में कवर किया। मुझे लगा कि छात्र भी पूरी तरह सेटिस्फाइड नहीं हुए हमारी न्यूज़ से, तो हम ये वीडियो दोबारा बना के आप तक पूरी तरह कन्फर्म न्यूज़ देंगे, जिससे आप लोग को सेटिस्फाइड सेटिस्फेक्शन हो जाए, ठीक है। तो I hope आप लोगों को सारी चीज़ें सारी और जानकारी समझ में आ गए होंगी कि परीक्षाएं मई जून में कराई जाएंगी, किन छात्रों की मई में होंगी, किसमें जून में होंगी और किस बेस पे कराई जाएंगी और कैसे कराई जाएंगी, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो से मिल गई होगी I hope. अगर अभी भी आपका कोई क्वेश्चन कोई सुझाव है तो बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं। और बात रही अदर राज्य की यूनिवर्सिटी की, तो मैं अदर राज्य की यूनिवर्सिटी से जल्द ही जल्द कोई ना कोई अपडेट ज़रूर आनी चाहिए, तो वो आएगी तो हम आप तक प्रोवाइड कर देंगे। उसके लिए आप लोग टेंशन मत लीजिए, कमेंट में अपनी यूनिवर्सिटी का नाम ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।